Hello guys, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे डेली डोज सेशन में viceroy of india. गाइस इससे पहले हमने कवर किया था governor general of Bengal and governor general of India. Guys यहाँ पर मैंने आपको बताया था 1773 का एक एक्ट पास होता है, इसके अकॉर्डिंगली ब्रिटेन की जो गवर्नमेंट है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को अथॉरिटी देती है कि अब आप इंडिया में राज भी करिए। पहले ये व्यापार करने आए थे 1600 के नियर अबाउट, इनको परमिशन दी गई थी ब्रिटेन गवर्नमेंट की तरफ से इस कंपनी को। और इस एक्ट के बाद, अच्छा यहाँ पर ये जो पोस्ट है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की क्यों होती है, क्योंकि बंगाल का एरिया ही ये अभी कब्जाते हैं इस ड्यूरेशन में। उसके बाद 1833 का जो एक्ट आता है, चार्टर एक्ट 1833, इसमें ऑलमोस्ट ये सारा का सारा इंडिया कब्जा लेते हैं। डेट्स वाई ये जो पोस्ट है ये बदल कर हो जाती है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल से गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। और फिर हम देखते हैं 1857 का रिवोल्ट। अच्छा ये यहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, डेट्स वाई मैं आपको जस्ट ओवरव्यू दे रहा हूँ और आप इस ओवरव्यू के साथ टॉपिक के साथ कनेक्ट कर पाएँ। अब आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो ये इन दोनों वीडियो को अच्छे से देखना, तो आपको कंप्लीट एनालिसिस लग जाएगा गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और इस वीडियो को देखने के बाद viceroy of india का। तो 1857 का जो रिवोल्ट होता है, यहाँ पर जो जहाँ जहाँ पर ये रिवोल्ट हुआ वहाँ पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बुरी तरीके से रेजिस्टेंस का सामना देखना पड़ता है, मतलब रेजिस्टेंस झेलना पड़ता है। और डेट्स वाई यहाँ पर जब ये रिवोल्ट शांत कर दिया जाता है, क्योंकि रिवोल्ट में बहुत कमियाँ थी, मैं आपको ये एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो epfo की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर मैंने रिवोल्ट ऑफ 1857 को बहुत अच्छे से कवर किया है। अब इस रिवोल्ट के बाद जो ब्रिटेन की गवर्नमेंट है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सारा का सारा जो अधिकार है वो छीन लेती है, कंप्लीट पावर ट्रांसफ़र हो जाता है। और डेट्स वाई यहाँ पर crown rule एस्टेब्लिश होता है। और crown rule कब आया था? 1858 में। और कब गया था? जब हमारे देश को आज़ादी मिलती है 1947 में। और ये जो पोस्ट है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, जब यहाँ पर crown rule एस्टेब्लिश होता है तो ये पोस्ट बदल कर हो जाती है वाइस रॉय। तो आज हम कंप्लीट देखेंगे जो वाइस रॉय हैं जो अपॉइंटेड करे गए थे ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से। अच्छा यहाँ पर मैं आपको एक्ट्स नहीं करवाऊंगा, जैसे मैंने आपको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में एक्ट्स करवाए थे। अब एक्ट्स मैं क्यों नहीं करवाऊंगा, क्योंकि आज ही मैंने polity के सेशन में सारे के सारे एक्ट्स कवर करे हैं। 1858 का एक्ट कवर किया है मैंने, उसके बाद 1861 और जितने भी एक्ट आए थे जैसे 1892 का, 1909 one of the most important, 1919 और 1935 और लास्ट में 1947, ये सारे के सारे मैंने आज polity के सेशन में कवर किए हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अच्छा एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा गाइज, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल से लेकर वाइसरॉय का टॉपिक है, अगर यहाँ पर आप कंप्लीट polity और history के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं, मतलब सारे के सारे एक्ट्स भी कवर करते हैं और साथ साथ ये जो पोस्ट है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन रहे, फिर गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन कौन रहे और वाइसरॉय कौन कौन रहे, अगर यहाँ पर आप कंप्लीट कंबाइन करके पढ़ते हैं तो इस टॉपिक में आपको कोई भी दिक्कत आने वाली है नहीं। आपका modern history का जो एक रिवाइज अगर आप करेंगे तो इस टॉपिक के साथ भी रिवाइज कर सकते हैं। चलिए तो आज स्टार्ट करेंगे फर्स्ट जो वाइसरॉय रहे लॉर्ड कैनिंग से। अब ये last governor general of India भी थे, इनका टेन्योर स्टार्ट होता है 1857 से लेकर 1862। अच्छा, समटाइम्स जो क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों से कि सर इनका जो टेन्योर है ये भी हमें याद रखना है। देखो टेन्योर इंपॉर्टेंट का आप याद रख सकते हैं, जैसे कैनिंग इंपॉर्टेंट है, उसके बाद कर्जन आएंगे, डलहौजी का टाइम पीरियड इंपॉर्टेंट है। वैसे आपका जो ये टेन्योर है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इनके समय में क्या क्या हुआ वो इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पर सेकंड पॉइंट में देखिए ट्रांसफर ऑफ कंट्रोल हो जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी से क्राउन रूल में, और ये एक्ट पास होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, गुड गवर्नेंस एक्ट होता है, ये मैंने आज ही डिस्कस किया है polity में, आप देख सकते हैं। उसके बाद सर एडवर्ड को यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है first auditor general of India. फिर 1861 का जो काउंसिल एक्ट आता है, इसमें हम देखते हैं कि सेंट्रल की जो पावर है इसको डिसेंट्रलाइज करा जाता है। पहले हमने देखा था जब हमने एक्ट देखे थे कि बंगाल का जो बेसिकली प्रेसिडेंसी थी यही कंप्लीटली देखती थी मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसी को भी, लेकिन यहाँ पर डिसेंट्रलाइज करा गया। अब डिसेंट्रलाइज को समझाता हूँ मैं। हमारे भारत में पॉलिटिकल सिस्टम से आप गो थ्रू होंगे। आ, दिल्ली की दिल्ली में हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी हैं और PM Narendra Modi ji central government संभालते हैं। ऐसे ही स्टेट हैं, 28 स्टेट्स हैं और 8 यूटी हैं। यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन या फिर दो जगह तो सीएम भी हैं, हालांकि जम्मू एंड कश्मीर में अभी इलेक्शन नहीं हुए तो वहाँ के सीएम डिसाइडेड नहीं है। अब 28 स्टेट्स में जो सीएम है उनके पास अपनी पावर है और पीएम जो सेंट्रल पावर सेंटर के पास अपनी पावर है, स्टेट्स के पास अपनी पावर है। हालांकि दोनों को मिलाकर चलें तो कॉन्कुरेंट लिस्ट भी है हमारे पास। लेकिन कहीं ना कहीं आपने देखा होगा कि अगर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ भी डिसीजन लेती है तो यहाँ पर कुछ सीएम एंगेज चलते हैं, तो ये पावर कंसीडर करी जाती है डिसेंट्रलाइज। अगर मान लीजिए कि इंडिया में सेंटर की गवर्नमेंट कुछ भी डिसीजन करती है और सामने से कुछ भी ऐसा एंगेज में आ, कोई कमेंट नहीं आता तो सभी के सभी डिसीजन को मान के चलते हैं, तो यहाँ पर होती है सेंट्रलाइज पावर। अब ये सेंट्रलाइज पावर हमारे डेमोक्रेसी में तो नहीं होती क्योंकि इंडिया एक डेमोक्रेटिक नेशन है। अब चाइना में आपको ये देखने को मिल सकती है, नॉर्थ कोरिया में देखने को मिल सकती है ना, बट वहाँ तो चलिए कम्युनिस्ट सरकारें। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं।
और ऑफिशियली एंड होता है जब डलहौजी भाई साहब के द्वारा लाया जाता है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। ये भी सबसे बड़ा रीज़न था रिवोल्ट का। 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था, डलहौजी की कुछ ऐसी नीतियां थी। हालांकि डलहौजी ने डेवलपमेंट के काम भी बहुत करे और 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था इसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटेन की गवर्नमेंट को जो सप्रेस्ड करने में बहुत हेल्प मिली थी डलहौजी के कुछ डेवलपमेंट के काम की वजह से, क्योंकि इसने रोड कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छे से करवाई थी, टेलीग्राफ शुरू करवा दिया था, है ना। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं इसकी जो काम थे वो काम भी आए थे, लेकिन इसकी वजह से रिवोल्ट भी हुआ था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ये ख़त्म हुआ था 1859 में, ये याद रखना। अच्छा, इसका ईयर आपने जो जो मैं आपको बताऊंगा ना उस उसका ईयर आपने याद रखना है। इंडिगो रिवोल्ट होता है 1859 से 60 में, इंडिगो फार्मर्स की तरफ से बंगाल में, ये भी याद रखना है आपने। उसके बाद चार्ल्स वुड, ये मैं आपको कल ही बता चुका हूँ कि इनकी रिकमेंडेशन थी कि हमें हमारे देश में तीन यूनिवर्सिटीज़ खुलनी चाहिए, कैलकाटा, बॉम्बे, मद्रास 1857। ये पास तो हो गई थी डलहौजी के टाइम पीरियड में, लेकिन एस्टेब्लिश कब हुई थी? कैनिंग के टाइम पीरियड में, याद रखना, ठीक है गाइस। उसके बाद आगे देखते हैं, आईपीसी की धाराएं मैंने आपको कल बताया था, इंडियन पेनल कोड फ्रेम्ड करा गया था लॉर्ड मेटकाल्फे के द्वारा, इसको इंट्रोड्यूस कराया था 1860। आज भी हम यहाँ से बहुत कुछ लेते हैं आईपीसी सेक्शन, है ना। और उसके बाद code of criminal procedure CRCP 1859 में आया था, हाई कोर्ट एक्ट आया था 1861 में। उसके बाद archaeological survey of India establish हुआ था 1861 में, और इसी की हेल्प से हम हड़प्पा जो सिविलाइजेशन थी उसको खोज पाए थे 1921 में। हालांकि ये बाई चांस हुआ था, एक रेलवे ट्रैक बिछाया जा रहा था, ये मैं आपको modern history में बताऊंगा आगे। आप epfo की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर मैं modern history बहुत अच्छे से कवर कर रहा हूँ और ये टॉपिक आएगा तो मैं आपको बताऊंगा कैसे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने हड़प्पा सिविलाइजेशन को खोज निकाला था 1921 में। उसके बाद देखते हैं लॉर्ड एल्गिन, जब ये वाइसरॉय रहते हैं 1862 से 1863। मैं दोबारा बोल रहा हूँ, ये जो टाइम पीरियड है ये याद करना जरूरी नहीं है, इनके टाइम में क्या हुआ वो आपको पता होना चाहिए। जैसे क्वेश्चन आ जाता है समटाइम्स कि वहाबी मूवमेंट किसके टाइम पीरियड में हुआ था, कौन वाइसरॉय थे, लॉर्ड एल्गिन फर्स्ट। अब वहाबी मूवमेंट मैंने सोशल रिफॉर्म्स में कवर करवाया, मैं फिर भी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये एक रिवाइवलिस्ट ग्रुप था जो चाहता था कि देश दुनिया पूरे वर्ल्ड में सिर्फ और सिर्फ इस्लामिज़्म रहे और जितने भी अदर धर्म हैं वो कन्वर्ट हो जाएं, या फिर उनको फोर्सफुली कन्वर्जन हो, या जैसे भी वो कोई और धर्म यहाँ पर ये देखना नहीं चाहते थे, सिर्फ इस्लामिज़्म को ही स्प्रेड करना चाहते थे। और आज भी कहीं ना कहीं वहाबी मूवमेंट सक्रिय है आईएसआईएस की फॉर्म में। ये मॉडिफाइड वर्जन है वहाबी मूवमेंट का आईएसआईएस, ठीक है गाइस। इंडिया में तो खैर ये वहाबी मूवमेंट आया था एटीन सेंचुरी के आसपास, एटीन नाइनटीन सेंचुरी के आसपास, लेकिन आज की डेट में नहीं है। ये अरब से आया था इंडिया में, ठीक है गाइस। उसके बाद ये जो वाइसरॉय हैं इनकी डेथ हो जाती है हार्ट अटैक से, और ये एक ब्रिज पास कर रहे होते हैं चंद्रा रिवर पर, जो कुल्लू एंड लाहौल स्पीति के बीच में था। याद रखना, समटाइम्स क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सी वाइसरॉय की डेथ हो जाती है हार्ट अटैक से, तो वो है लॉर्ड एल्गिन फर्स्ट। उसके बाद देखते हैं लॉर्ड जॉन लेवरेंस, ये 1864 से लेकर 1869 तक रहे। इनके टेन्योर में भूटान वार हुई 1865 में, और इन्होंने ही इस्टेब्लिश किए थे high court of high court at Calcutta, Bombay, Madras in 1865। अब जो ये पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये आपने एज इट इज़ याद रखने हैं। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी बताऊंगा आने वाले टाइम में, जो हम देखेंगे कर्जन वाला टाइम पीरियड था उसमें मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी बताऊंगा। लॉर्ड मायो, अब ये जो लॉर्ड मायो है इनके टाइम में आपने याद रखना है कॉलेजेस ओपन हुए थे जो इंडियन प्रिंसेस थी या जो यूरोपियन प्रिंसेस थी उनके लिए। Opening of Rajkot college in Kathiawar district, Mayo college ये बहुत ही फेमस है, बहुत बार क्वेश्चन में आया हुआ है SSC के पेपर में तो बहुत बार आया हुआ है। जो मायो कॉलेज है ये अजमेर में खोला गया था, पॉलिटिकल ट्रेनिंग दी जाती थी इंडियन प्रिंसेस को। उसके बाद स्टैटिस्टिकल सर्वे फर्स्ट टाइम आया था मायो के टेन्योर में। अच्छा, आपने सेंसस जो होता है हमारा दस साल के बाद, वो भी फर्स्ट टाइम में statistical survey of India Lord Mayo के टाइम में आया था, लेकिन रिपन के टाइम से ये एक कॉन्टिन्यूस फॉर्म में चल रहा है। उसके बाद establishment of department of agriculture and commerce, ये इनके द्वारा ही इसकी ओपनिंग करी गई थी। उसके बाद introduction introduction of state railway, अब रेलवे कौन लेकर आया था? डलहौजी। अब स्टेट रेलवे का अगर क्वेश्चन आएगा तो कौन लेकर आए थे? लॉर्ड मायो। उसके बाद इन्होंने इरिगेशन सिस्टम को प्रमोट किया, रेलवे को प्रमोट किया, जैसे कि यहाँ पर आप देखिए। उसके बाद फॉरेस्ट को ये काफ़ी अच्छे से प्रमोट कर रहे थे और कुछ पब्लिक वेलफेयर वर्क भी इनके टाइम में हुए। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, इनके टाइम में कॉलेज को ले स्टैटिस्टिकल सर्वे और department of agriculture and commerce, और ये भी याद रखना इंट्रोडक्शन ऑफ स्टेट रेलवेज। उसके बाद लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक, इनके समय में आपने याद रखना है कुका मूवमेंट हुई थी। कुका मूवमेंट मैंने सोशल रिफॉर्म्स का पार्ट थर्ड में अच्छे से बताया लास्ट में, इसको आप वहां पर जाकर देखिएगा। इनके टाइम में विजिट करते हैं Prince of Wales, abolition of income tax, income tax को ये अबॉलिशन कर देते हैं और बहुत ज़्यादा फेमाइन फैल जाती है, सूखा फैल जाता है बिहार और बंगाल के रीजन में। उसके बाद लॉर्ड लाइटन लाइटॉन जो है इनका जो टेन्योर है 1876 से लेकर 1880, और इनके टेन्योर में क्या होता है ये आपको याद रखना है, सेकेंड एंग्लो अफगान वार, और क्वीन विक्टोरिया अपने आप को प्रोक्लेम्ड करती हैं empress of India. First time Delhi दरबार यहाँ पर लगता है 1877 में, तीन बार दिल्ली दरबार लगा है, लेकिन हमें 1911 का ही देखना है। एक बार 1877 में लगा था, एक बार 1907 में लगा था और एक बार 1911 में लगा था, तो हम यही याद रखते हैं। लेकिन फिर भी याद रखना क्वीन विक्टोरिया ने अपने आप को क्लेम्ड किया था एम्प्रेस ऑफ इंडिया और एक टाइटल भी लिया था केसरिया हिंद का।
यहाँ पर मेंशन किया हुआ है मैंने, रॉयल टाइटल एक्ट 1876 आया और देन क्वीन विक्टोरिया ने एज्यूम करा title of Kaisar Hind and queen empress of India. उसके बाद फेमाइन बहुत ही बुरी तरीके से फैल गया था इंडिया में, बहुत सारे एरियाज अफेक्ट करे थे, मद्रास, बॉम्बे, मैसूर, हैदराबाद और कुछ सेंट्रल पार्ट भी इंडिया का अफेक्ट हुआ था, पंजाब वाला रीजन भी यहाँ पर अफेक्ट हुआ था। डेट्स वाई यहाँ पर एक फेमाइन कमीशन अपॉइंट किया जाता है under the presidency of Richard Strachey और ये कब आया था? 1878 में। उसके बाद फर्स्ट वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है। यहाँ पर जो लोकल प्रेस होती है, लोकल अखबारें होती हैं जो लोकल लैंग्वेजेस में छपती हैं, उनके ऊपर बैन लगाया जाता है, है ना, और इसका बढ़ चढ़ कर विरोध भी होता है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके टाइम में आया था? आपको याद रखना है, लॉर्ड लाइटॉन के द्वारा ये लाया गया था। आर्म्स एक्ट आया था। आर्म्स एक्ट में क्या है कि अगर आ, कोई यहाँ पर हथियार अपने घर रखना चाहता है, है ना, या या इस तरह से समझिए कि जो हथियार है आप अपने घर नहीं रख सकते, है ना, ये मैं उल्टा भूल गया यहाँ पर, हथियार आप अपने घर नहीं रख सकते, तो आर्म्स एक्ट आया था 1878 में, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट है अभी। उसके बाद सेकंड अफगान वार, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, ये बीच में गैप है, 1878 से लेकर 1880 तक चला था ये। चलिए उसके बाद लॉर्ड रिपन, इनके समय में मैंने आपको बताया सेंसस यहीं से स्टार्ट हुआ था, 1880 से लेकर 1884 तक रहा और इन्होंने रिपील किया था वर्निकुलर प्रेस एक्ट को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किसके टाइम में लगा था और किसके टाइम में ये रिपील हुआ था। फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट भी इन्हीं के द्वारा लगाया गया था, इन्होंने लेबर की जो कंडीशन है उसको इम्प्रूव किया था। गवर्नमेंट रेजोल्यूशन आया था, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को स्टैब्लिश करा गया था लॉर्ड रिपन के द्वारा 1882 में। उसके बाद appointment of education commission under chairmanship of sir William Hunter. मैंने आपको तीन एजुकेशन रिफॉर्म्स बताए, एक मैकॉले के टाइम में हुए थे और एक हुए थे वुड, जो हमने वुड डिस्पैच देखा था, और एक हंटर कमीशन। ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा एजुकेशन रिफॉर्म को लेकर, ठीक है गाइस। उसके बाद आ, ये मैसूर का रेनिडिशन हुआ था, मैंने आपको बताया था, एनेक्स कर लिया था इन्होंने मैसूर को 1831 में और 1881 में इसका रेनिडेशन हुआ था, ठीक है गाइस। उसके बाद ही enter into peace treaty with new Afghan, Afghan के जो एम्पायर थे इनके साथ इन्होंने एक पीस ट्रीटी साइन करी थी, अमीर अब्दुल रहमान। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है तो ध्यान रखना। He made remarkable contribution to development of local government और इन्होंने डिवीजन फाइनेंस सिस्टम ओपन किए थे 1882 में। और एक इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी हुआ था। अब ये जो इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी क्या था कि जो इंडियन जजेस हैं वो डिसीजन कर सकते हैं, कोई भी ऐसा मान लीजिए कि यूरोपियन यहाँ पर जिसको सज़ा सुनानी है, तो इन्होंने एक बिल पास करा कि इंडियन जजेस भी ये डिसीजन कर सकते हैं। बाद में बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी, हालांकि इसको बाद में रिपील भी कर दिया गया था, लेकिन फर्स्ट ऐसे पर्सन थे जो काफ़ी कुछ इन्होंने इंडिया के लिए किया है, लॉर्ड रिपन।
उसके बाद आगे देखते हैं लॉर्ड डफरिन, इनसे एक ही क्वेश्चन आता है, बहुत बार आया है, इंडियन नेशनल कांग्रेस किस वाइसरॉय के टाइम में बनी थी? तो आपने याद रखना है लॉर्ड डफरिन 1884 से लेकर 1888। चलिए मेरा आज का पहला क्वेश्चन, इंडियन नेशनल कांग्रेस के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे या किसके द्वारा ये फाउंडेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का? उसके बाद बंगाल टेनेंसी एक्ट आया था, बंगाल में local self government act pass किया गया था। थर्ड एंग्लो एंग्लो बर्मीस वार हुई थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड एंग्लो बर्मीस वार किसके टाइम में हुई थी? तो आपने याद रखना लॉर्ड डफरिन के टाइम में हुई थी 1885 टू लेकर 1886, और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भी इनके टाइम में स्टैब्लिश करी गई थी। उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे वाइसराय लॉर्ड लैंसडाउन 1888 से लेकर 1894 तक। इनके समय में फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट आया था, इंडियन काउंसिल एक्ट भी यहीं पर हमें देखने को मिला था 1892 इन्हीं के टेन्योर में। और इन्होंने फर्स्ट टाइम जो अफगानिस्तान और इंडिया के बीच में बॉर्डर है, और आज की डेट में वो कंसिडर होता है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में, ठीक है गैस। और इस बॉर्डर के लिए इन्होंने कमीशन बैठाया था, दुरंड कमीशन। और आप देखते हैं कि पाकिस्तान और जो अफगानिस्तान की बॉर्डर लाइन है इसको दुरंड लाइन ही कहा जाता है, ठीक है गैस। ये कब आया था? 1893 में। उसके बाद इन्होंने डिवीज़न ऑफ सिविल सर्विस, जो सिविल सर्विस है उसको डिवीज़न करा था इंपीरियल, प्रोविंशियल और सबऑर्डिनेट कैटेगरी में। नेक्स्ट देखते हैं लॉर्ड एल्गिन के समय में क्या हुआ था। देखिए ये जो अभी वाइसरॉय हम पढ़ रहे हैं ना, यहाँ से जस्ट आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही याद रखने हैं जो मैंने यहाँ पर लिखे हैं, लेकिन जब कर्जन का टाइम आएगा ना उसके बाद से मैं आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी लिखवाऊंगा। लॉर्ड एल्गिन सेकेंड 1894 से लेकर 1899 तक। और यहाँ पर होता क्या है, चापेकर ब्रदर्स दो ब्रिटिश ऑफिशियल्स को मार देते हैं। चलिए मेरा आज का सेकंड क्वेश्चन, जो चापेकर ब्रदर्स होते हैं वो कौन से दो ब्रिटिश ऑफिशियल्स को मारते हैं? एक का नाम चलो मैं बता ही देता हूँ, डब्ल्यू सी रैंड एक थे और सेकंड पर्सन आप मुझे बताइएगा। उसके बाद संथल और मुंडास का अपराइजिंग होता है 1898 में। जितने भी आपके रिवोल्ट हैं या जितने भी एक्टिविस्ट ग्रुप्स होते हैं ये मैं अलग से आपको बताऊंगा, ठीक है। जैसे मैंने सोशल रिफॉर्म्स बहुत अच्छे से तीन सेशन में कवर करा है, एक भी हमने कोई सोशल रिफॉर्म्स छोड़ा नहीं है, चाहे वो रिवाइवलिस्ट हो चाहे वो रिफॉर्मिस्ट हो। इसी इसी तरह हम रिवो, जो रिवोल्ट हुए थे जितने भी हुए थे इनको अच्छे से कवर करेंगे, ठीक है गैस। फेमाइन राजस्थान वाले रीजन में फैल जाता है, इसके लिए अपॉइंट करते हैं ये ले, लेल कमीशन, और जो पूरा का पूरा फेमाइन का दौरा करते हैं और इसके सारे के सारे कॉजेज़ को देखते हैं। उसके बाद देखते हैं लॉर्ड कर्जन, यहाँ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब लॉर्ड कर्जन का टेन्योर भी आपने याद रखना है 1899 से लेकर 1905। अच्छा, एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि फ्रेजर कमीशन किसके टाइम में आया था। फ्रेजर कमीशन क्या था? इन्होंने पुलिस कमीशन लेकर आए थे ये 1902 में, और किसके समय में आया था? लॉर्ड कर्जन के समय में। उसके बाद इन्होंने अपॉइंट अपॉइंटमेंट की थी यूनिवर्सिटीज कमीशन की 1902 में। अब यहाँ पर होता क्या है मैं आपको बताता हूँ, ये आपने याद रखना है। एक ना कमीशन आया था थॉमस थॉमस रैलेगिन ऐसे कुछ कमीशन का नाम था। तो ये कमीशन क्या चेक करने आया था कि इंडिया में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी कंडीशन क्या है, और साथ साथ इसने एक प्रपोजल दिया था improving their constitution and working. और इसी कमीशन की बदौलत यहाँ पर यूनिवर्सिटी कमीशन आया था और 1902 में ये बेसिकली आया था यहाँ पर। इसका नाम था थॉमस रालेगिन। ये एक बार आप गूगल कर लेना, ये मैं शायद प्रोनाउंस सही से नहीं कर पा रहा हूँ। और उसके बाद एक्ट का पास हुआ था इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904। ये बहुत बार पेपर में आया हुआ है। जैसे आप epfo लेवल के अगर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो उसमें एक दो पॉइंट्स हमें देखने को मिल जाते हैं लॉर्ड कर्जन से अगर पूछा जाता है कुछ भी क्वेश्चन। उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट किया गया था department of commerce and industry. उसके बाद कैलकाटा कॉर्पोरेशन एक्ट आया था 1899 और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंशिएंट मॉन्यूमेंट प्रिजर्वेशन एक्ट आया था 1904। इसको याद करना आसान है, यूनिवर्सिटी एक्ट भी 1904 और एंशिएंट मॉन्यूमेंट प्रिजर्वेशन एक्ट भी 1904। फिर पार्टीशन ऑफ बंगाल इन्होंने सबसे पहले रखा कि बंगाल का पार्टीशन करें, बहुत ज़्यादा भुखमरी फैल गई थी, संभालना मुश्किल हो गया था बंगाल को लोगों को, तो इन्होंने कहा चलो यहाँ पर बांटो और राज करो की नीति करते हैं। तो पार्टीशन ऑफ बंगाल इन्होंने प्रस्ताव रखा 1905 में। फिर जो कांग्रेस की तरफ से कुछ एक्सट्रीमिस्ट थे, लाइक जैसे लाल पाल बाल, ऐसे याद कर सकते हो आप, लाल पाल बाल। अब यहाँ पर लाला लाजपत राय जी, विपिन चंद्रपाल, बाल गंगाधर तिलक और एक पर्सन और थे औरोबिंदो घोष। इन्होंने कहीं ना कहीं इस पूरे के पूरे पार्टीशन ऑफ बंगाल को रोकने में बहुत अहम भूमिका निभाई। जहाँ पर एक स्वदेशी मूवमेंट भी चलाया गया था इनके द्वारा और एक राखी प्रथा भी चलाई गई थी ईस्ट और वेस्ट, जिसमें ये बट रहा था बंगाल। भाईचारा का एक संदेश दिया गया था कि हम अलग नहीं होना चाहते। तो ये सारा का सारा ये इन ये इन पर्सनैलिटीज़ की बदौलत ही ये पार्टीशन रुक पाया था। बाकी मैं इसको अच्छे से डिस्कस करूँगा modern history में जब पार्टीशन ऑफ बंगाल आएगा। उसके बाद यंग हस्बैंड कमीशन आता है। अब यंग हस्बैंड्स कमीशन तिब्बत को एनेक्स करता है 1904 में, ठीक है गाइस। अब तिब्बत बेसिकली मैं आपको modern history में बताऊंगा, वैसे ये बफर स्टेट का काम करता है, ठीक है। ब्रिटिशर्स कभी भी नहीं चाहते थे कि हमारे पर हमारे पर कोई अटैक करे, और इनको अटैक का खतरा था रशिया और चाइना से। बाद में जाकर होता है, खैर ये बहुत बाद में जाकर होता है, इसी इसी टाइम पीरियड में लगाओ 1950 के नियर अबाउट जाकर। तो ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, तिब्बत को एज अ बफर स्टेट रख देते हैं। बफर स्टेट मतलब यहाँ पर कोई ऐसा इनके एंगेज होता नहीं, इधर इंडिया में तो ये रूल कर ही रहे थे, ठीक है। मैं आपको आगे modern history में बताऊंगा अच्छे से। उसके बाद लॉर्ड कर्जन कंसेप्ट करते हैं जब ये हमारी क्वीन की डेथ हो जाती है, क्वीन विक्टोरिया, उस टाइम हमारी भी क्वीन थी 1901 में, तो क्वीन के मेमोरियल बनता है कैलकाटा में। उसके बाद थॉमस रैले, ये कमीशन मैं आपको बता ही चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है, जिसके थ्रू यूनिवर्सिटी एक्ट आया था 1904 में। उसके बाद एंशिएंट मॉन्यूमेंट प्रिजर्वेशन एक्ट, ये भी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम। Establishment of agriculture research institute at Pusa, और ये कहाँ पर है, बिहार में।
तो लॉर्ड कर्जन से आपने याद रखना है। अच्छा, समटाइम्स ना क्वेश्चन आया था थॉमस रैले कमीशन में एक इंडियन थे, उनका नाम बताइए, तो आपने याद रखना है सैयद हुसैन बेलग्रामी, ये इंडियन थे इस कमीशन में, तो ये नाम भी पूछ लिया जाता है। उसके बाद देखते हैं लॉर्ड मिंटो सेकंड, और इनको कॉमनल फादर भी कहा जाता है। अब कॉमनल फादर क्यों कहा जाता है? क्योंकि सेपरेट इलेक्टोरेट का जो कंसेप्ट था वो यही भाई साहब लेकर आए थे। अब सेपरेट इलेक्टोरेट क्या होता है, जैसे आज की डेट में हम देखते हैं ना कई सीट्स रिजर्व्ड होती हैं। अब रिजर्व सीट में तो क्या है कि मान लीजिए कोई एससी के लिए रिजर्व हो गई, कोई मुस्लिम सीट रिजर्व हो गई जहाँ पर मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा है, जहाँ पर शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो वो सीट को रिजर्व कर दिया जाता है। लेकिन जो अदर लोग हैं, जैसे जो जनरल कैटेगरी में आते हैं या कोई और कास्ट में आते हैं, तो वो यहाँ पर वोट तो डाल ही सकते हैं, रिजर्व सीट में तो ये ऐसा होता है। लेकिन जो सेपरेट इलेक्टोरेट है यहाँ पर, अगर मान लीजिए मुस्लिम कैंडिडेट खड़े होते हैं तो और मेजोरिटी एंड मुस्लिम्स की है तो मुस्लिम मुस्लिम्स को ही वोट करेंगे। बाकी अगर मान लीजिए यहाँ पर हिंदू हैं, सिख हैं, बुद्धिज़्म हैं, जैन हैं, ज़ोरोएस्ट्रियन हैं, मतलब पा, पारसीज हैं या कोई भी धर्म से हैं, तो वो यहाँ पर वोट नहीं कर सकते। सेपरेट इलेक्टोरेट का कंसेप्ट बिल्कुल ही अलग था कि मुस्लिम्स ही मुस्लिम को वोट कर सकते हैं। जो सेपरेट इलेक्टोरेट फर्स्ट टाइम आया मिंटो के टाइम में, ये मुस्लिम्स को ही मिला था, ठीक है गाइस, याद रखना। और इन्होंने जो पार्टीशन था उसको रोक दिया, बंगाल का पार्टीशन। और इनके टाइम में मुस्लिम लीग की फॉर्मेशन होती है 1906 में, और मुस्लिम लीग के जो फाउंडर थे उनका नाम है आगा खान, और एक है सलीमुल्लाह, ये भी आप नाम याद रखना, सलीमुल्लाह डागा ढाका के नवाब थे, सॉरी। और उसके बाद मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स भी कहा जाता है। एक एक्ट पास हुआ था इंडियन काउंसिल एक्ट, इसको मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स कहा जाता है। मैंने अच्छे से बताया polity की आज वीडियो में, आप वहाँ पर देख सकते हैं। अब ये जो मिंटो थे ये तो वाइसरॉय हैं, जो मॉर्ले हैं वो हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। उसके बाद खुदीराम बोस का एग्जीक्यूशन होता है थर्टीएथ अप्रैल 1908, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और तिलक जी को सेंटेंस मतलब छः साल की सज़ा सुनाई जाती है। और उसके बाद सूरत सेशन होता है जहाँ पर कांग्रेस स्प्लिट हो जाती है गरम दल और नरम दल में, है ना। और उसके बाद मिंटो पास करते हैं इंडिया प्रेस एक्ट, जहाँ पर काफ़ी हैवी फाइन्स लगाए जाते हैं, पेनल्टीज लगाई जाती हैं अगर कुछ भी पब्लिकेशन ब्रिटिशर्स के एंगेज होता है। और उसके बाद यहाँ पर आ, मिंटो के बाद कहीं ना कहीं हम देखते हैं जो जितने भी अब सारे के सारे वाइसरॉय आएंगे ना, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनते हैं, तो ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट को। उसके बाद है लॉर्ड हार्डिंग। इनके समय में हमारे देश में एक ऐसे लीडर आए थे जिन्होंने बहुत समझदारी से ब्रिटिशर्स को भगाया, उनका नाम है महात्मा गांधी जी।
अब देखिए, मैं यहाँ पर महात्मा गांधी जी को, या मैं क्या पूरा इंडिया पूरा वर्ल्ड इनको बहुत बड़ा लीडर मानता है। अब इसके पीछे क्या फिलोसफी है, देखिए बहुत सारे लीडर हुए हैं हमारे इंडिया में, लेकिन वो रिवोल्ट करते थे। जब रिवोल्ट करते थे तो महात्मा गांधी जी साइड हो जाते थे, क्योंकि आपको पता है इनकी पॉलिसी थी कि मैं हिंसा में बिलीव नहीं रखता। ठीक है गाइस, और ये समझदारी से काम करते थे, ब्रिटिशर्स से अपनी बातें मनवाते थे, सत्याग्रह इनका मेन हथियार था। डेट्स वाई हमारे देश को आज़ादी भी मिली और इनकी बदौलत बहुत कुछ हुआ। ठीक है गाइस, अब जैसे मैं आपको बता रहा था कि रिवोल्ट होते थे, 1857 का जो रिवोल्ट हुआ था वो भी ब्रिटिशर्स ने दबा दिया था। ब्रिटिशर्स के पास बहुत बड़े-बड़े हथियार थे, हमारे पास था, हमारे पास तो कुछ भी नहीं था। डेट्स वाई ब्रिटिशर्स को भगाना बहुत मुश्किल था, लेकिन गांधी जी की समझदारी से ही ब्रिटिशर्स भागे थे। मैं आपको modern history में बताऊंगा, गांधी जी का सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा और इनके द्वारा जितने भी सत्याग्रह हुए वो मैं डिस्कस करूंगा। चलिए, अब लॉर्ड हार्डिंग के टाइम में आए थे महात्मा गांधी जी भारत, और कौन सी डेट को आए थे? 9 जैन 1915। और इसको हम पारसी दिवस भी मनाते हैं, एनआरआई डे, क्योंकि साउथ अफ्रीका से अपनी ये जो पहले प्रैक्टिस करने गए थे, फिर वहीं ये रुक गए थे साउथ अफ्रीका, फिर ये परमानेंटली इंडिया आते हैं nineteen, sorry, nine Jan nineteen nine, nineteen fifty, fifteen में, उन्नीस सौ पंद्रह में। ठीक है, चलिए उसके बाद लॉर्ड हार्डिंग के टाइम में ऑफिशियली पार्टीशन ऑफ बंगाल रुका, और ये रोका गया था जब यहाँ पर दिल्ली दरबार लगा। दिल्ली दरबार फर्स्ट टाइम हमारे देश में किंग आते हैं जॉर्ज फिफ्थ और अपनी वाइफ के साथ क्वीन मैरी, इनकी वाइफ का नाम होता है क्वीन मैरी। ये दिल्ली में आते हैं 1911 में, और यहाँ पर ये दिल्ली को कैपिटल बनाने की बात रखते हैं। हालांकि दिल्ली कैपिटल की बात हुई थी 1911 में, लेकिन ऑफिशियल बनी थी 1931 में। उसके बाद गोपाल कृष्ण गोखले जी की डेथ हो जाती है 1915 में। ये महात्मा गांधी जी के गुरु भी हैं और इन्होंने प्रेसिडेंसी संभाली थी 1905 में। एक सेशन लिया था इन्होंने, आ, उस सेशन में आ, मेरे माइंड से स्किप हो गया, याद रखना। अच्छा, सर्च करना इसको, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, नहीं तो मैं कमेंट सेक्शन में खुद आंसर करूंगा इसका। गोपाल कृष्ण जो गोखले थे, इन्होंने 1905 में कांग्रेस का सेशन लिया था। ये कहाँ लिया था ये आप एक बार सर्च करना, इसको मैं भी आपको कमेंट सेक्शन में बताऊंगा। अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा गया है। उसके बाद बंगाल की प्रेसिडेंसी को क्रिएट करा गया था like as Bombay and Madras 1911 में। जैसे मैंने आपको बताया ना, डिसेंट्रलाइज पावर करी जा रही थी अब यहाँ पर। और उसके बाद हिंदू महासभा को इस्टेब्लिश किया गया था मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा 1915 में।
और नेक्स्ट हम देखेंगे लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड। अब यहाँ पर एक एक्ट पास होता है, इस एक्ट को ब्लैक बिल या फिर काला कानून भी कहा जाता है, अभी आपको बताऊंगा मैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है 1919 में और इसको कहा जाता है मोंटेग्यो चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म। अब चेल्म्सफोर्ड क्या है, वाइसरॉय, और मोंटेग्यो क्या है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप polity की वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट क्या है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए होता क्या था कि जब वाइसरॉय आए, मतलब क्राउन रूल में सारा का सारा ये रूल शिफ्ट हो जाता है, उसके बाद ब्रिटेन की पार्लियामेंट में एक पर्सन को इंडिया को देखने के लिए रखा जाता है, मतलब इंडिया की जितनी भी गतिविधियां हैं, जो जो इंडिया में हो रहा है उसको ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट देखेंगे। जैसे मान लो कि इंडिया कोई देश पर अटैक करे, वैसे हमारा भारत ने आज तक कभी भी किसी पर अटैक नहीं करा, ये रिकॉर्ड है हमारे इंडिया का। मान लीजिए कोई इंडिया के अंडर आ जाए, कोई भी देश, एक्स ये कंट्री है, ये इंडिया के अंडर आ जाए, और इंडिया के यहाँ पर जो पोर्टफोलियो सिस्टम है ना, जैसे यहाँ पर हमारे होम मिनिस्टर होते हैं और डिफेंस मिनिस्टर होते हैं, इनमें से किसी पर्सन को इस एक्स नेशन को में क्या हो रहा है ये देखने के लिए अपॉइंट किया जाए, इस इसको कहा जाता है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। इन्हीं के अंडर वाइसरॉय चलते थे, इन्हीं के अंदर काउंसिल मेंबर्स चलते थे जो 15 मेंबर्स थे। आप पॉलिटिक वीडियो देखिएगा अच्छे से, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए उसके बाद देखते हैं, आ, इन्होंने पास किया था एक रॉयलेट एक्ट को, और ये रॉयलेट एक्ट क्या था कि आ, देखो 1919 में वर्ल्ड वार फर्स्ट ख़त्म हो गया था, और वर्ल्ड वार फर्स्ट से पहले इन्होंने एक अगस्ता डिक्लेरेशन दिया था, मतलब इन्होंने ऐसे ही बोल दिया था मोंटेग्यो डिक्लेरेशन या अगस्ता डिक्लेरेशन मोंटेग्यो लेकर आए थे। इन्होंने बोला था कि हम इंडिया को एक तरह से डोमिनियन स्टेटस दे देंगे। डोमिनियन स्टेटस समझिएगा क्या होता है, आधी अधूरी आज़ादी। अब जैसे आज की डेट में न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के पास है ना डोमिनियन स्टेटस, मतलब इंटरनली तो वो फ्री हैं लेकिन एक्सटर्नली उन पर रूल करते हैं इंग्लैंड, ठीक है। और ये जो कहा गया था मोंटेग्यो के द्वारा अगस्ता डिक्लेरेशन, जब 1919 का वार खत्म होता है, वर्ल्ड वार वन खत्म होता है, तो ये मुकर जाते हैं और इनको पता होता है कि यहाँ पर हमने एक तरह से फॉल्स मतलब फॉल्स प्रॉमिस की है और ये कहीं ना कहीं एक रिवोल्ट ना ले लें, और इसी वजह से ये रोलेट एक्ट को पास करते हैं। अब रोलेट एक्ट में क्या है कि अगर इनको लगता है कि कोई भी पर्सन यहाँ पर इनके एंगेज्ड कुछ भी करने की सोच रहा है तो उसको जेल में डाल दो। अब जेल में डालेंगे तो यहाँ पर ना तो कोई अपील सुनी जाएगी, ना ही कोई दलील सुनी जाएगी और ना ही कोई वकील करा जाएगा। दो सालों के लिए इनको जेल में डाल दिया जाएगा, ठीक है। तो ये रोलेट एक्ट बहुत ही खतरनाक एक्ट था। इसी के ही विरोध में जलियांवाले बाग में बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं और यहाँ पर जनरल डायर बिना कुछ सोचे समझे गोलियां चलाने का एक डिसीजन लेते हैं। जलियांवाले बाग में जो इंसिडेंट है वो बहुत ही एक दर्दनाक इंसिडेंट है और हमारे इंडियन इंडिया का सबसे दर्दनाक इंसिडेंट यही है जलियांवाला बाग। लोग अपने आप को बचाने के लिए कुएं में कूदते रहते हैं और ऑफिशियली यहाँ पर ब्रिटिश की तरफ से कहा गया था कि 300 से लेकर 400 के बीच में जो लोग हैं वो अपनी जान गंवा चुके थे जलियांवाले बाग में, लेकिन ये जो नंबर है ये 1300 के आसपास का है, ठीक है। चलिए, और इसको अमृतसर इंसिडेंट भी कहा जाता है। उसके बाद ये मैंने आपको बताया गांधी जी का रिटर्न होता है अफ्रीका से और साबरमती आश्रम को ये स्टार्ट करते हैं 1916 में। और फिर कुछ गांधी जी के द्वारा चंपारण सत्याग्रह देखा जाता है 1917 में। यहाँ पर चलिए 1916 में चंपारण सत्याग्रह, उसके बाद खेड़ा का सत्याग्रह होता है 1980 में, सत्याग्रह होता है अहमदाबाद में। तो ये कुछ सत्याग्रह देखे जाते हैं। बाकी गांधी जी को हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत क्वेश्चन आते हैं गांधी जी से। उसके बाद formation of Indian Liberal Federation किसके द्वारा, इसका फाउंडेशन करा गया था एस एन बनर्जी के द्वारा। एंड देन 1920 में Mahatma Gandhi ji non cooperation movement को लॉन्च करते हैं, ये इसी वजह से ही होता है। रॉलेट एक्ट के जो विरोध होता है और जलियांवाला इंसिडेंट होता है, इसी की वजह से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आता है, स्वदेशी मूवमेंट आता है। और मैंने आपको कल बताया था, सोशल रिफॉर्म्स में बताया था आई थिंक, कि जो जलियांवाला बाग सॉरी जो हमारा स्वदेशी मूवमेंट था वो सबसे पहले कौन लेकर आए थे, राम सिंह जी, है ना। लेकिन आ, हम महात्मा गांधी जी का जो स्वदेशी मूवमेंट है इसको बहुत अच्छे से पढ़ते हैं और यहाँ से क्वेश्चन भी आते हैं। चलिए, और इस मूवमेंट को महात्मा गांधी जी ने वापस लिया था जब एक ऐसा इंसिडेंट होता है जहाँ पर हिंसा हो जाती है, चोरा चोरी की घटना, कुछ लोग भड़क जाते हैं और पुलिस स्टेशन में आग लगा देते हैं और वहाँ पर इंडियंस ही काम कर रहे होते हैं, मतलब इंडियंस ही एज अ पुलिस वाले होते हैं। डेट्स वाई गांधी जी को बहुत हर्ट होता है और गांधी जी चोरा चोरी के इंसिडेंट के बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस ले लेते हैं। बाकी मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा गांधी जी वाले चैप्टर में। उसके बाद ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है क्योंकि इंडियन अपॉइंट होते हैं तो क्वेश्चन अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है। एस पी सिन्हा को गवर्नर ऑफ बिहार बनाया गया था और ये फर्स्ट इंडियन थे जो गवर्नर बने थे, डेट्स वाई ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, मैं आपको कुछ फैक्ट्स बताता हूँ यहाँ पर, वो फैक्ट्स आप याद रखना। जैसे एक खिलाफत मूवमेंट हुआ था, ये क्वेश्चन आ जाता है समटाइम्स कि खिलाफत मूवमेंट कौन से वायसरॉय के समय में हुआ था। ये 1919 में हुआ था, तो यहाँ पर मोंटेग्यू थे और सॉरी हाँ चेलम्सफोर्ड, चेलम मोंटेग्यू तो ये हमारे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, हाँ ठीक है, चेलम्सफोर्ड यहाँ के वायसरॉय थे, ठीक है। खिलाफत आंदोलन होता है, मूवमेंट होता है 1919 में, ये इस टाइम चेलम्सफोर्ड होते हैं। उसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हमने पढ़ा। एक सेडलर कमीशन आता है यहाँ पर, ये याद रखना, सेडलर कमीशन।
ये 1917 में आता है हमारे भारत में, और इसके द्वारा कुछ रिफॉर्म्स लाए जाते हैं कैलकाटा यूनिवर्सिटी में। बस इतना समझ लीजिए, कैलका कैलकाटा यूनिवर्सिटी में कुछ रिफॉर्म्स लाए जाते हैं सैडलर कमीशन के द्वारा। उसके बाद एस पी सिन्हा तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। लॉर्ड रीडिंग, ये 1921 से लेकर 26 तक रहे, और चोरा चोरी की जो इंसिडेंट होता है वो इन्हीं के समय में होता है, 22 में होता है, तो देखिए 21 में ये वाइसरॉय हैं, तो यहाँ पर याद रखिएगा। और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लेते हैं गांधी जी। उसके बाद मोफला रिबलियन होता है केरला में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मैं बताऊंगा, जो सारे के सारे मूवमेंट्स करवाऊंगा ना आपको, उसमें अच्छे से डिस्कस करेंगे इसको, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। उसके बाद रिपील हो जाता है प्रेस एक्ट, जो मिंटो लेकर आते हैं, इसको रिपील कर दिया जाता है रीडिंग की तरफ से। रोलेट एक्ट को भी रिपील करा जाता है। और उसके बाद क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट आता है, अबॉलिशन करा जाता है कॉटन एक्सरसाइज, जो कॉटन के ऊपर जो टैक्स वगैरह लिए जाते हैं, ये अबॉलिशन करा जाता है इसका। और यहाँ पर आरएसएस की फाउंडेशन होती है, और आरएसएस की फाउंडेशन किसके द्वारा होती है, नाम याद रखना है आपने ये। उसके बाद कॉमनल राइट्स होते हैं मुल्तान में, अमृतसर में, दिल्ली में, अलीगढ़ में, अरवी में, कलकत्ता में कॉमनल राइट्स, मतलब आपस में ही रिलीजियस बेसिस पर ये राइट्स होने शुरू हो जाते हैं। उसके बाद काकोरी ट्रेन रोबरी होती है 1925 में, और काकोरी ट्रेन रोबरी जब भी आएगा तो एक नाम आपको याद रखना है, राम प्रसाद बिस्मिल। हर इंसिडेंट को हम बहुत अच्छे से समझेंगे। चलिए अभी जस्ट ओवरव्यू ले रहे हैं। उसके बाद स्वामी श्रद्धानंद, समटाइम्स ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि स्वामी श्रद्धानंद 1926 में जब मर्डर होता है तो वाइसराय कौन होते हैं, रीडिंग। उसके बाद इन्होंने कुछ एग्जामिनेशन करवाए थे आईसीएस के, सॉरी आईसीएस के एग्जामिनेशन हुए थे साइमल्टेनियसली इंडिया और इंग्लैंड में एकदम, मतलब साइमल्टेनियसली एक साथ 1923 में। उसके बाद स्वराज पार्टी का फॉर्मेशन होता है सी आर दास के द्वारा और मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा 1922 में। यहाँ पर सीपीआई पार्टी भी बनती है, कम्युनिस्ट पार्टी, सीपीआई पार्टी 1921 में, ये भी आपको याद रखना है, ये भी रीडिंग के टाइम में होता है। उसके बाद आगे चलते हैं, लॉर्ड इरविन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर गांधी इरविन समझौता भी आएगा, एक क्वेश्चन SSC का फेवरेट, और ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। epfo में जो आपका जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें थोड़ी एक्सप्लेनेशन ज़्यादा पूछी जाती है, तो क्वेश्चन अच्छे लेवल के पूछे जाते हैं। बाकी तो आपके ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन है, जस्ट ऑप्शन होते हैं, आपको सिलेक्ट करना होता है कौन सा सही है। चलिए, लॉर्ड इरविन 1926 से लेकर 1931 तक रहे वाइसरॉय। इनको क्रिश्चियन वाइसरॉय भी कहा जाता है, popularly known as Christian viceroy. ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ स्टैट में। उसके बाद साइमन कमीशन हमारे भारत में आता है। अब साइमन कमीशन देखने आता है कि 1919 का जो एक्ट आया था इसमें क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट थे और क्या नेगेटिव इम्पैक्ट थे। और सबसे बड़ी बात क्या थी कि साइमन कमीशन में सात पर्सन थे, सातों के साथ ये ब्रिटिशर्स थे। तो डेट्स वाई इंडिया में इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया जाता है। और ये अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है 1928 में। आया कब था? 1927 में, याद रखना, नाइनटीन थर्टी में रिपोर्ट सबमिट करता है अपनी। चलिए उसके बाद इस बाइको इसको बाइकआउट करा गया था साइमन कमीशन को इंडियंस के द्वारा। ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई थी लखनऊ में 1928 में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पर डिसाइड किया गया था कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन क्या होना चाहिए और यहाँ पर एक रिपोर्ट सबमिट करी गई थी नेहरू, मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा, नेहरू रिपोर्ट के नाम से बहुत फेमस है नेहरू कॉन्स्टिट्यूशन। उसके बाद यहाँ पर एक बटलर कमीशन आया था। अब बटलर कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। यहाँ पर बटलर कमीशन क्यों आया था? कि जो प्रिंसली स्टेट्स थे ना और ब्रिटिशर्स के बीच में जो रिलेशन है, इसको देखने के लिए बटलर कमीशन आया था, ठीक है, 1927 में। उसके बाद यहाँ पर मर्डर हो जाता है आ, और ये काफ़ी assistant assistant superintendent of police होते हैं लाहौर में, बॉम्ब ब्लास्ट होता है असेंबली हॉल दिल्ली, आपने मूवीज़ भी देखी होंगी भगत सिंह वाली, वहाँ पर ये इंसिडेंट हम अच्छे से डिस्कस करेंगे जितने भी इंसिडेंट यहाँ हम देख रहे हैं। उसके बाद हंगर स्ट्राइक होती है जतिन दास की और इनकी डेथ हो जाती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कौन से वाइसरॉय के समय में होती है तो आपको याद रखना है, लॉर्ड इरविन के समय में। चलिए उसके बाद बॉम्ब एक्सीडेंट होता है ट्रेन में दिल्ली में 1929 में। लाहौर सेशन होता है कांग्रेस का, जहां पर पूर्ण स्वराज की पहली बार डिमांड रखी जाती है, पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन आता है। उसके बाद डांडी मार्च जो महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया जाता है 12 मार्च 1930 में, और उसको लॉन्च करा जाता है as a civil disobedience movement, और ये वापस लिया जाता है 5 मार्च 1931 को, और इसी को कहा जाता है गांधी इरविन समझौता। यहाँ पर होगा गांधी इरविन पैक्ट या गांधी इरविन समझौता 1931 में। उसके बाद आ, सर्द एक्ट आता है 1921 में, जहाँ मैरिज जो गर्ल की मैरिज है इसकी ईयर इसकी साल को बढ़ाया जाता है 14 साल। पहले देखा था हमने 1860 में गर्ल्स की जो एज है शादी की वो रखी जाती है 10 साल, फिर 1891 में हमने देखा 12 साल, फिर 1925 में देखा हमने 13 साल, और एटीन सॉरी 1929 में हमने देखा मिनिमम एज 14 ईयर रखी गई है। उसके बाद बॉयज़ की मिनिमम एज रखी गई 18, आज की डेट में 18 गर्ल की है और 21 बॉय की है। और हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं इक्वालिटी आए, और इक्वालिटी तभी आएगी जब हर ही हर एक रूल रेगुलेशन में यहाँ पर हमें इक्वालिटी देखने को मिलेगी। तो गर्ल्स की एज को भी 21 करा जाएगा, अभी कुछ रिसेंट टाइम में ये अमेंडमेंट आएगी। उसके बाद दीपावली डिक्लेरेशन आता है लॉर्ड इरविन का 1921, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद suspension of civil disobedience movement, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ।
अच्छा, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है 1930 में, इसका इंडियन नेशनल कांग्रेस विरोध करती है, ठीक है गाइस। उसके बाद लॉर्ड विलिंगडन 1931 से लेकर 36, इनके समय में दो राउंड टेबल मीटिंग होती है। अब राउंड टेबल मीटिंग क्या है, फर्स्ट टाइम इंडियंस को परमिशन दी जा रही है कि ब्रिटिशर्स के आमने सामने बैठकर अपनी बातों को रखें, इसको कहा जाता था राउंड टेबल मीटिंग। तो सेकंड राउंड टेबल मीटिंग में यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से जाते हैं महात्मा गांधी जी, और जब महात्मा गांधी जी को पता लगता है कि यहाँ पर ये सेपरेट इलेक्टोरेट की बात कर रहे हैं। अच्छा, मैं आपको एक बात बतानी भूल गया, polity के सेशन में मैंने आज कवर करी थी, 1919 का जो एक्ट आया था ना, इसमें सेपरेट इलेक्टोरेट सिक्स को भी दे दिया गया था, एंग्लो इंडियंस को भी दे दिया गया था, ठीक है, और जो इंडियन क्रिश्चियंस थे उनको भी दे दिया गया था। अब यहाँ पर होता क्या है, 1931 में जब ये सेकंड राउंड टेबल मीटिंग चल रही होती है, और या फिर आप ऐसे कहो जो कॉमनल अवार्ड है 1932 के, यहाँ पर मैकडोनल्ड अवार्ड भी इनको कहा जाता है, इसको ध्यान से समझना। मैकडोनल्ड अवार्ड में क्या कहा गया कि जो हिंदूज हैं, इसमें दलित नॉन दलित आप लोग डेफिनेटली सुनते होंगे आजकल न्यूज़ चैनल में, दलित नॉन दलित है ना, और कास्टिज्म सिस्टम बहुत ज़्यादा पहले तो खैर ये पॉपुलर था, लेकिन आज की डेट में तो खैर इतना पॉपुलर नहीं है। ब्राह्मण्स, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और ये भी ब्रिटिशर्स के टाइम में इतना पॉपुलर हुआ था, इससे पहले ऐसा कुछ इसका इतना था नहीं, क्योंकि हमारे वेदास में तो लिखा हुआ है कि जो कास्टिज्म सिस्टम है ये काम के अकॉर्डिंग होगा। चलिए ये अलग टॉपिक है, इसको अलग कभी समझेंगे। तो यहाँ पर जो दलित और नॉन दलित पर बात चल रही थी कि इनको सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाएगा, और इसकी डिमांड कर रहे थे बी आर अंबेडकर जी। अब बी आर अंबेडकर जी की डिमांड को सुनते ही महात्मा गांधी जी नाराज़ हो गए, और Mahatma Gandhi ji second round table meeting को बीच में ही छोड़कर इंडिया आए और इन्होंने एक अनशन कर दिया, मतलब एक फास्ट हंगर स्ट्राइक कर दी एक तरह से, ठीक है। अब यहाँ पर जब हंगर स्ट्राइक होती है और मतलब इनको यहाँ पर यरवड़ा जेल में डाल दिया जाता है, और यहाँ पर गांधी जी की एक स्ट्राइक चलती है fast unto death by Gandhi ji, क्योंकि गांधी जी बिल्कुल भी नहीं चाहते थे दलित और नॉन दलित को लेकर हम सेपरेट हो जाएं, मतलब यहाँ पर सेपरेट इलेक्टोरेट मिले जो दलित हैं उनको। और इसी वजह से बी आर अंबेडकर जी गांधी जी की शर्तें मान जाते हैं कि ये जो अपनी एक रिक्वेस्ट होती है ब्रिटिशर से जो कॉमनल अवार्ड के थ्रू लाई जाती है, दलित और नॉन दलित सेपरेट इलेक्टोरेट, इस डिमांड को वापस ले लेते हैं बी आर अंबेडकर जी। लेकिन बी आर अंबेडकर जी के द्वारा यहाँ पर सजेस्ट करा जाता है रिजर्वेशन सिस्टम, इसको महात्मा गांधी जी मान लेते हैं कि चलो रिजर्वेशन सिस्टम कहीं ना कहीं हम यहाँ पर दे देते हैं, मतलब इसके लिए हम एग्री कर जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं आएगा, ठीक है गाइस। अब उसके बाद गांधी जी अपलिफ्ट करते हैं दलित कम्युनिटी को हरिजन समाज कहकर, ये मैं आपको गांधी जी की वीडियो में अच्छे से बताऊंगा जब गांधी जी का सेशन में डिस्कस करूंगा।
और बाद में चलकर ना जब ये एक्ट आता है 1935 का, इस एक्ट में ब्रिटिशर्स ने गांधी जी की बात मानी ही नहीं, बी आर अंबेडकर की बात को सुना या जैसे भी आप कहो, इनका जो एक ही नारा था बांटो और राज करो, उसके तहत इन्होंने यहाँ पर जो शेड्यूल कास्ट है उनको भी सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया, कुछ वुमेन्स को दे दिया, और यहाँ पर देखने को मिला जो ब्रिटिशर्स हैं वो अपनी कर रहे हैं। ठीक है guys, third round table meeting करनी है, मीटिंग आपने याद रखनी है 1932 में। उसके बाद white paper on political reforms India में पब्लिश करा गया था 1933, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। ठीक है, उसके बाद इंडिविजुअल सिविल डिसोबीडियंस आया था 1933 में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ये भी किसके समय में आया था आपको याद रखना है, लॉर्ड विलिंगटन के समय में। ठीक है गाइस, अब 1935 के एक्ट में बहुत कुछ हुआ, आरबीआई आया यहाँ पर, म्यांमार को इंडिया से सेपरेट करा गया, हालांकि 1937 में सेपरेट हुआ था, लेकिन एक्ट जो था इंडियन एक्ट 1935, इसमें लिखा गया था कि बर्मा और इंडिया को अब अलग करना है। ठीक है गाइस, आरबीआई आया, यहाँ पर आप देख सकते हो फंक्शनिंग में आया 1 अप्रैल 1935, इसका एक्ट पास होता है 1934 में, हिल्टन यंग कमेटी के थ्रू आरबीआई आया था। चलिए उसके बाद आगे देखते हैं establishment of all India Kisan Sabha 1936, Congress socialist party आई थी, आचार्य नरेंद्र देव। ये क्वेश्चन आया हुआ था, आई थिंक रेलवे में शायद पूछा गया था कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को कौन लेकर आए थे, आचार्य नरेंद्र देव एंड जयप्रकाश नारायण। ये जयप्रकाश नारायण बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं और इनके बारे में आप डेफिनेटली पढ़ेंगे आफ्टर इंडिपेंडेंस। उसके बाद बंगला सेपरेशन होता है, सॉरी बर्मा सेपरेशन होता है इंडिया से 1937 में। चलिए अब ये जो है ना वाइसरॉय, ये सबसे लंबे समय तक रहे, देखो 1936 से लेकर 1944 तक, लॉर्ड लिलिंगथो और लिलिंगथोगो। अब ये इनके टाइम में फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुए थे, यहाँ पर जो कांग्रेस है वो फुल मेजोरिटी में आ जाती है। अब जब कांग्रेस फुल मेजोरिटी में आती है तो मुस्लिम लीग वाले यहाँ पर नाराज़ हो जाते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर कांग्रेस रिज़ाइन कर देती है जब आउटब्रेक होता है सेकेंड वर्ल्ड वार 1939, और इस इस कंडीशन में जब रेजिग्नेशन देती है कांग्रेस तो यहाँ पर मुस्लिम लीग वाले एक डे मनाते हैं, इस डे को याद रखना, deliverance day by Muslim League, ये मनाया जाता है जब कांग्रेस रिजाइन दे देती है 1939 में। ठीक है गाइस, उसके बाद सुभाष चंद्र बोस इलेक्ट होते हैं president of Congress fifth session में कांग्रेस के 1938 में, और यहाँ पर ही महात्मा गांधी जी टाइटल देते हैं सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी का। ठीक है, क्योंकि गांधी जी के एक जो कैंडिडेट होते हैं उनको हरा देते हैं। ठीक है, अगेन हम डिस्कस करेंगे मतलब अच्छे से गांधी जी की सेशन में। उसके बाद यहाँ पर रिज़ाइन दे देते हैं बोस, कुछ यहाँ पर कंफ्लिक्ट होता है और बाद में फॉर्मेशन करते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक का 1939 में। और उसके बाद लाहौर रेजोल्यूशन होता है 1940 में, जहाँ पर मुस्लिम लीग डिमांड करती है first time separate state for Muslims.
उसके बाद अगस्त ऑफर होता है वाइसरॉय के द्वारा, और इसको कांग्रेस के द्वारा भी क्रिटिसाइज़ करा गया था और मुस्लिम लीग के द्वारा भी बेसिकली क्रिटिसाइज़ करा गया था। फिर यहाँ पर ये क्वेश्चन आ जाता है समटाइम्स कि 1940 में इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं, विंस्टन चर्चिल। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस कब एस्केप होते हैं भारत से 1941 में, और एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं इंडियन नेशनल आर्मी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। उसके बाद क्रिप्स मिशन आता है हमारे भारत में, क्रिप्स मिशन मतलब लाया जाता है 1942 में, क्रिप्स प्लान, और ये ऑफर करता है हमारे भारत भारत की जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है गवर्नमेंट को, मतलब एक तरह से गवर्नमेंट ही है इंडियन नेशनल कांग्रेस उस टाइम, कि हम आपको डोमिनियन स्टेटस दे देंगे वर्ल्ड वार सेकेंड के बाद, क्योंकि यहाँ पर ब्रिटिशर्स ओवरऑल इनकी हालत ख़राब हो चुकी थी अगर वर्ल्ड वाइड देखें। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, हर चीज़ की एक अति है तो साथ साथ गति भी है। जैसे हमने देखा कि मिडल जो हमारा मिडल ईयर्स थे लाइक एज इलेवन सेंचुरी से लेकर सेवनटीन सेंचुरी के आसपास, तो यहाँ पर मुस्लिम्स का डोमिनेंस होता है। उसके बाद ब्रिटिशर्स कहीं ना कहीं अपना इम्पैक्ट डालते हैं, फ्रांसीसी, ये यूरोपियंस का एक तरह से डोमिनेंस होता है। बाद में चलकर यूरोपियंस भी बुरी तरह से वीक हो जाते हैं, ब्रिटिशर्स वीक हो जाते हैं इस ड्यूरेशन में, तो ये डोमिनेंस ऑफर करते हैं हमें क्रिप्स मिशन के थ्रू। तो महात्मा गांधी जी कहते हैं नहीं, हमें कोई ऐसा आधी अधूरी नहीं चाहिए, आधी अधूरी आज़ादी नहीं चाहिए, तो ये रिजेक्ट कर दिया जाता है कांग्रेस के द्वारा। उसके बाद क्विट इंडिया रेजोल्यूशन आता है, है ना, कांग्रेस के द्वारा 1942 में, और ये आउटब्रेक है अगस्त रेवोल्यूशन का, ठीक है गाइस। उसके बाद divide and quit slogan Karachi session में होता है 1944 में मुस्लिम लीग के द्वारा, ये स्लोगन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वाइसरॉय बनते हैं लॉर्ड वेवेल 1944 से लेकर 1947, और यहाँ पर जो राजा गोपालाचार्य जी का सी आर फार्मूला था ये भी फेल हो जाता है, और गांधी गांधी जी ना टॉक ये फेल हो जाती है 1944 में। उसके बाद वेवेल प्लान आता है शिमला कॉन्फ्रेंस 1945 में, इसको रिप्रेजेंट करते हैं कांग्रेस की तरफ से मौलाना आज़ाद, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है वेवेल प्लान, हालांकि ये भी इतना ऐसा सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। उसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वार एंड होता है 1945 में, जब आपको पता है अमेरिका ने जैप जापान में दो एटम बम गिराए थे, fat man and little boy, और उसके बाद ये पूरा का पूरा जो वर्ल्ड वार है ये ख़त्म हो जाता है और जापान की गवर्नमेंट अपनी हार मानते हुए वापस चली जाती है। उसके बाद कैबिनेट मिशन प्रपोज करा जाता है। देखो यहाँ पर सिचुएशन हो गई थी कि इंडिया को अब आज़ादी मिल जाएगी, क्योंकि इंग्लैंड में इलेक्शन हुए और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं एटली, तो वो अनाउंस कर देते हैं कि अब इंडिया को हम आज़ाद कर देंगे। मतलब जब इलेक्शन चल रहे होते हैं ना, तो अपनी स्पीच वगैरह में भी यहाँ पर डिस्कस करते थे कि इंडिया को हम आज़ादी दे देंगे। तो इस तरह से पहले से ये आ, लगाया जा रहा था कि इंडिया को अब आज़ादी मिल जाएगी। दैट्स वाई 1946 में ब्रिटेन की गवर्नमेंट के द्वारा तीन पर्सनस को भेजा जाता है कैबिनेट मिशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको एक्सेप्ट करती है कांग्रेस। और उसके बाद नाइनटीन फोर्टी एट सिक्सटीन अगस्त को मुस्लिम लीग यहाँ पर डायरेक्ट एक्शन डे कंसिडर करती है, ठीक है। चलिए ये इसको मैं अभी बाद में समझाता हूँ। यहाँ पर देखिए कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का इलेक्शन होता है, यहाँ पर भी कांग्रेस पावर में आ जाती है और इससे मुस्लिम लीग को बहुत आ, मतलब प्रॉब्लम होती है, मुस्लिम लीग इसका विरोध करती है सितंबर 1946 में। और ये जैसे मैंने आपको बताया ना, प्राइम मिनिस्टर ब्रिटेन के बनते हैं एटली, और ये अनाउंस करते हैं इंडियन इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया। अच्छा, ये अनाउंस कब करते हैं, अब मैं आपको बताता हूँ। ये माउंटबेटन को वाइसरॉय बनाते हैं और ये माउंटबेटन प्लान लेकर आते हैं एक, और ये प्लान होता है इंडिया और पाकिस्तान को अलग करने का। इसके लिए एक अपॉइंटमेंट करते हैं कमीशन की, रेड क्लिफ, आपको पता ही होगा इंडिया और जो पाकिस्तान है उसकी बाउंड्री लाइन को रेड क्लिफ लाइन भी कहा जाता है, है ना। और माउंटबेटन प्लान कहीं ना कहीं सक्सेसफुल हो जाता है और इसको गांधी जी या फिर ऐसे कहो कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों मान लेती हैं, ठीक है गाइस। उसके बाद इंडिया का जो इंडिपेंडेंस है वो हमें यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया जाता है कि थर्ड जून 1947 में फोर्टी सेवन को डिक्लेयर करा जाता है कि इंडिया को जून 1948 में आज़ाद कर दिया जाएगा। मतलब यहाँ पर दो सेपरेट नेशन बनेंगे, एक बनेगा इंडिया और एक बनेगा पाकिस्तान। अब जब ये माउंटबेटन प्लान को पास करवाया जाता है, मतलब इंडिया पाकिस्तान अलग से नेशन बनेंगे 18 जुलाई 1947 को। अब इसमें क्या होता है, यहाँ पर कॉमनल दंगे होने लग जाते हैं, है ना, कॉमनल रिवोल्ट होने लग जाते हैं। डेट्स वाई ब्रिटिशर्स आनन फानन में आज़ाद कर देते हैं हमारे देश को और हमारे देश को आज़ादी मिलती है 15 अगस्त को और पाकिस्तान को आज़ादी मिलती है 14 अगस्त 1947 को, ठीक है गाइस। तो ये बस आपको यहाँ से याद रखना है। उसके बाद माउंटबेटन हमारे वाइसरॉय बने रहते हैं। जब 1947 में ये वाइसरॉय की जो पोस्ट है इसको हटाकर ये इंडिया के फर्स्ट गवर्नर जनरल भी बनते हैं जून 1948 तक। अच्छा, यहाँ से कुछ क्वेश्चन आते हैं, मैं आपको बताता हूँ। अब क्वेश्चन क्या आएंगे, डायरेक्ट एक्शन डे हमने आ, मेरे ख्याल 1948 पढ़ लिया ना, डायरेक्ट एक्शन डे यहाँ मैंने पढ़ाया था, डायरेक्ट एक्शन डे 1948, इसको 1946 कंसिडर करना, ठीक है गाइस। चलिए उसके बाद आ, हम आगे चल रहे थे, माउंटबेटन प्लान के बारे में आपको मैं बता रहा था। माउंटबेटन के टाइम में यहाँ पर जो कश्मीर है ये इसका असैसिनेशन होता है हमारे भारत में, और ये डेट आपने याद रखनी है अक्टूबर 1947। जो यहाँ के महाराज होते हैं हरि सिंह, वो इंडिया में अपने आप को असेस करवा लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तान यहाँ पर आ, पाकिस्तान आर्मी के द्वारा यहाँ पर दंगे होते हैं कश्मीर में। तो फिर कश्मीर के जो राजा हैं महाराजा हरि सिंह, वो इंडियन गवर्नमेंट से हेल्प मांगते हैं। फिर आपको पता ही है 370 आर्टिकल और 370 आर्टिकल को हमने फाइनली 2019 में पाँच अगस्त को हटा दिया और अब कश्मीर हमारा अभिन्न अंग है। हालांकि ये पहले भी था, चलिए अब पूर्ण रूप से हमारा अभिन्न अंग बन चुका है कश्मीर। अब उसके बाद यहाँ पर हम बात कर रहे थे गांधी जी की डेथ कब होती है, तो आपने याद रखना है गांधी जी की डेथ होती है जब हमारे देश में Mountbatten first governor general होते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, इसको याद रखना। और डेथ होती है थर्टीथ जनवरी 1948, और ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, फाइव सेवनटीन पी एम, ठीक है, और लास्ट वर्ड हे राम, है ना। चलिए मैं आपको डिटेल में बताऊंगा गांधी जी के सेशन में। उसके बाद हम नेक्स्ट और लास्ट देखते हैं, जो last governor general of India रहे सी राजागोपालाचार्य, 1948 से लेकर 1950। और जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया तो ये जो गवर्नर जनरल की पोस्ट है इसको रिप्लेस्ड कर दिया गया प्रेसिडेंट की पोस्ट से, ठीक है जी। और ये मतलब हटा दी गई गवर्नर जनरल की पोस्ट, बस आपको इतना ही याद रखना है। और हालांकि इनका आप पढ़ सकते हैं कि जो राजागोपालाचार्य हैं वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर थे और Madras presidency, governor of West Bengal रहे हैं, मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर रहे हैं इंडियन यूनियन के, चीफ मिनिस्टर रहे हैं मद्रास स्टेट के, और इन्होंने एक पार्टी भी बनाई थी स्वतंत्र पार्टी, और इनको हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भी दिया गया है भारत रत्न। और ये भारत रत्न कब, अ, मतलब इनको मिला है ये आप मेरे को क्वेश्चन में बताओगे, कमेंट सेक्शन में बताओगे। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को हमारे भारत जब रिपब्लिक डे बनता है तो ये हमारे, अ, मतलब ये पोस्ट को ख़त्म कर दिया जाता है, ठीक है गैस। तो 15 अगस्त 1947 को हमारे देश को आज़ादी मिलती है। उसके बाद ठीक दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन के बाद हमारे देश का जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाता है, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स, नवंबर को हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाता है, कंप्लीट हो जाता है। लेकिन नेहरू जी रिपब्लिक डे की डेट रखते हैं 26 जनवरी। तो चलिए गाइस, आज का सेशन यहीं तक था। होपफुली आपने इस सेशन में बहुत कुछ सीखा होगा। पीडीएफ मिलेगी हमारे Telegram Channel पर। पीडीएफ को डाउनलोड करने से पहले हमारा Telegram Channel ज्वाइन जरूर कीजिए और अपने जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं और जिन भी आपके एग्जाम्स में history का टॉपिक आना है तो आप अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई भी एग्ज़ाम है जहाँ पर history का टॉपिक आना है तो जितने भी टॉपिक्स मैं आपको कवर करवा रहा हूँ वो आपके एग्ज़ाम में डायरेक्टली वहाँ से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। history का सिलेबस बहुत सारे एग्जाम में आता है, सिर्फ BANKING INSURANCE जो INSURANCE के आपके एग्जाम्स होते हैं उनको छोड़ के, जैसे आईबी का कल ही एग्ज़ाम है और epfo का एग्ज़ाम होता है, SSC का एग्ज़ाम होता है, रेलवे का, बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं जहाँ history के टॉपिक से क्वेश्चन आता ही आता है। तो चलिए, थैंक यू सो मच।